इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे HDFC BANK के बारे में, जिसने कि जस्ट अभी क्वार्टर वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया है। तो चलिए देखते हैं इस बार HDFC BANK के क्वार्टर वन के नंबर्स कैसे रहे। तो आज इनकी 20 जुलाई को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग थी, जो कि ओवर हो चुकी है और जो आउटकम है वो भी हमें देखने को मिल रहा है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर ले, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही पाँच से दस मिनट में आपको इस चैनल पर अपडेट मिल जाएगा। तो डिविडेंड की कोई भी अनाउंसमेंट फिलहाल नहीं है और कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ अपने क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट करी है। तो चलिए देखते हैं HDFC BANK limited के कंसोल सॉरी स्टैंड लोन नंबर्स कैसे रहे, क्योंकि बैंक के स्टैंड लोन डेटा हम लोग बात करने वाले हैं। क्वार्टर वन की अर्निंग से फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा थर्ड रो में। सारे figure already rupees in crore में हमें देखने को मिल रहे हैं। पहले बात करते हैं इंटरेस्ट अर्न की, जो कि ईयरली बेसिस पे 48,000 से 73,000 पे आ गया, क्वार्टरली 71 से 73,000 करोड़ पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह काफ़ी अच्छा इंटरेस्ट बढ़ा है इनकम वाला। आप सारी इनकम्स को ऐड ऑन करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 57 से 83,000 पे आ गई। और क्वार्टरली अगर आप देखेंगे तो 89,000 से इनकम कम होकर 83 पे आ गई। तो इस बार की जो इनकम है कंपनी की वो हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर कम देखने को मिल रही है। उसका रीज़न ये है, अदर इनकम अगर आप देखेंगे वो सिर्फ 10,600 करोड़ की हुई है इस बार, जो कि क्वार्टर फोर में 18,000 करोड़ की। तो यहाँ पे 8,000 करोड़ का एक गैप देखने को मिला, जिसकी वजह से क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम कम हो गई और साल दर साल काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। टोटल अगर एक्सपेंसेस की बात करें तो 39,000 से 59 पे आ गए, क्वार्टरली 60 से 59 पे। तो क्वार्टरली इनकम कम रही तो एक्सपेंसेस कम रही, ईयरली इनकम बढ़ी तो खर्चे भी कंपनी के बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं प्रोविजंस, जो कि 2800 से 26 पे आ गए और 13,000 से 26 पे। तो प्रोविजनिंग काफ़ी हद तक कम हुई है क्वार्टरली और ईयरली बेसिस पे भी प्रोविजंस कम देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं total net profit after all the adjustment कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन में 11,951 के प्रॉफिट थे, वो इस बार 16,174 पे आ गए। और क्वार्टर फोर में 16,500 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 16,174 पे आ गए। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो थोड़े बहुत प्रॉफिट कम रहे, बट साल दर साल काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो मार्केट का जो अनुमान था वो 15,652 करोड़ के अप्रॉक्स था प्रॉफिट का, जो कि वहाँ से काफ़ी अच्छे नंबर्स इस बार देखने को मिल रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में 21 से 2140 से अगर आप देखेंगे तो 21.28 पे आ गया ईयरली और 21.74 से 21.28 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। अगर नेट एनपीए की बात करें इन रुपीज़ में तो 4700 से 9500 पे आ गया ईयरली और 8091 से 9500 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो बैंक के नेट एनपीए वो क्वार्टरली बेसिस पे भी बढ़े और ईयरली बेसिस पे भी एनपीए काफ़ी तेज़ी से बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। नेट डेट इक्विटी रेशियो की बात करें तो 0.44 से बढ़ के 1.02 पे आ गया, क्वार्टरली 1.21 से कम होकर 1.0।
टू पे। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे HDFC BANK limited के नंबर्स। बैंक की बात करें तो फंडामेंटल बिल्कुल काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैंक देखने को मिलती है हमें, और इस बार के जो नंबर्स हैं वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़े से कमज़ोर हैं, बट साल दर साल काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं और मार्केट का जो अनुमान था उसको काफ़ी अच्छे तरीके से बीट किया। तो बिल्कुल एक पॉजिटिव रिएक्शन हो सकता है और शेयर प्राइस में भी तेज़ी आ सकती है। तो आपके पास HDFC BANK के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।